नमस्कार दोस्तों, Puja Shaktti चैनल में आप सभी मेरे भाइयों और बहनों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जिस नए विषय पर हम चर्चा करेंगे वो है गरीबी को दूर करने के लिए तांबे का प्रयोग या तांबे के ग्लास का प्रयोग किस प्रकार से किया जाए कि हमारी गरीबी या आर्थिक परेशानी जो है दूर चली जाए। नौ ग्रहों के दोषों को दूर करने के लिए, दुर्भाग्य को दूर करने के लिए हमारे धर्मशास्त्रों में बहुत से उपाय बताए गए हैं। अगर हम उन उपायों को करते हैं तो हमारे जीवन में हमें बहुत जल्दी जो रिजल्ट्स हैं वो प्राप्त होते हैं तथा सभी प्रकार की समस्याएँ भी धीरे-धीरे दूर जाने लगती हैं। परंतु आपकी मेहनत भी उसी प्रकार की होनी चाहिए। जिस क्षेत्र में आप, अ, मेहनत करेंगे तथा ये प्रयोग भी करेंगे तो आपकी समस्याएँ जो आ रही हैं वो सभी प्रकार से समाप्त हो जाएंगी। तो आज हम जो है तांबे का प्रयोग बताएंगे कि किस प्रकार से आप तांबे का प्रयोग करके अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। अगर देखें तो गेहूं और तांबे का दान करना बहुत ही शुभ माना जाता है किसी भी धार्मिक स्थल पर, परंतु अगर आप गेहूं का दान नहीं कर सकते हैं तो तांबे के ग्लास का दान जो है आपके सूर्य को चमकाता है, आपके जीवन में सूर्य से आ रही सभी प्रकार की परेशानियों को दूर करता है। कर्ज की अगर स्थिति हो रही है तो धार्मिक स्थलों पे कन्याओं को या फिर आप ऐसे समारोह में जहाँ विवाह हो रहा हो कन्या का, वहाँ पर जो है तांबे का ग्लास, तांबे का लोटा जो है दान कर सकते हैं, जिससे कि आपके जीवन के सभी प्रकार के दुख जो हैं वो दूर हो जाएं। इसके अलावा आपको एक प्रयोग जो अपने घर पर करना है वो है तांबे का ग्लास ले लीजिए आप। रात को सोते समय आप इस ग्लास को पानी से भर लीजिए, पानी जो शुद्ध होना चाहिए, और इसमें थोड़ा सा शहद जो है मिला दीजिए। इसके बाद यदि संभव हो सकता है तो सोने का सिक्का, क्योंकि पुराने शास्त्रों के अनुसार उपाय बताया गया है तो उस समय पर सोने के सिक्के जो है आसानी से हमें मिल जाते थे, तो आप सोने का सिक्का ले सकते हैं। सोने का ना हो तो एक चांदी का सिक्का ले सकते हैं। इसके बाद इसे जो है आपको अपने सिरहाने रख लेना है। जो ये ग्लास रहेगा ये खुला ही रहेगा। अगर कवर करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप जो है तांबे की कटोरी का ही प्रयोग करें, कांच की, प्लास्टिक की कटोरी का प्रयोग इसमें विशेष तौर पर ना करें, इस बात की सलाह दी जाती है। इसके अलावा आपको क्या करना है, आप रात भर जो है इसे अपने सिरहाने रखकर सो जाइए। यदि आपके पास चांदी का सिक्का भी नहीं है तो चांदी की कोई ठोस वस्तु या ऐसी अंगूठी जो आपने कभी प्रयोग ना करी हो तथा वो आपके पास नई की नई रखी हो तो उसका प्रयोग कर सकते हैं। इसके बाद आप जब इसे रख देंगे तो अपने इष्ट देव को आपको ग्यारह बार याद करना है। इष्ट देवता जिन्हें आप पूजते हैं, जिन्हें आप बहुत दिल से पसंद करते हैं, जिनकी पूजा करते हैं, उन्हें आप ग्यारह बार याद करें।
तथा आप सो जाइए। सुबह सवेरे जब आप उठेंगे तो अपने इष्ट देव को आपको फिर से याद करना है, उनकी पूजा करनी है, यानी ग्यारह बार उन्हें मन ही मन याद करना है तथा इस पानी को बिना कुल्ला किए आपको पी लेना है, इसे ग्रहण कर लेना है। कुछ समय बाद आप जो है इसके चमत्कारी प्रभाव अपने आप अपने जीवन में देखेंगे। जिस क्षेत्र में आपको समस्याएं आ रही हैं उस क्षेत्र के बारे में, उस समस्या के बारे में रात को सोते समय जो है आप प्रार्थना करें तथा जब ग्रहण करें तब आप जो है ग्रहण करते समय भी याद करें कि मुझे इस समस्या आ रही है, जैसे आपका घर नहीं बिक रहा है, जॉब नहीं लग रही है, विवाह नहीं हो रहा है, या आपको लगता है कर्ज बहुत हो गया है, गरीबी हो गई है, जो भी आपकी मनोकामना हो आप वो मनोकामना कहते हुए इस पानी को ग्रहण करेंगे। आप देखेंगे कि आपको कितनी जल्दी इससे रिजल्ट्स मिलेंगे, क्योंकि ये जो है ग्रहों को शांत करके शुभ दिशा देने लगता है तथा आपको तरक्की मिलने लगती है, हर कार्य में सफलता प्राप्त होती है तथा माना जाता है कि ऐसा कार्य नियमित करने से समाज में जो मान सम्मान है बहुत ज़्यादा बढ़ने लगता है। साथ ही साथ जो है सरकार की तरफ से भी आपको शुभ फलों की प्राप्ति होने लगती है। इसके अलावा आप कुछ और उपाय भी हैं जो कर सकते हैं, जैसे आ, काले छाते का दान किसी भी ज़रूरतमंद को, गरीब को, जमादार को देना आपके लिए बहुत ही शुभ माना जाता है, क्योंकि काले छाते का जब दान करते हैं तो आपके ऊपर से जो ग्रहों की अशांति है वो दूर होने लगती है। धार्मिक पुस्तकों का दान करना भी समाज में मान सम्मान बढ़ाता है। धार्मिक पुस्तकें आप आ, किसी भी मंदिर में जाकर दान कर सकते हैं, कोई व्रत उपवास होता है तो उसकी पुस्तकें आप दान कर सकते हैं, विवाहित स्त्रियों को दान कर सकते हैं, जिससे कि आपके घर में जो है लक्ष्मी का वास होने लगे। इसके अलावा 40 दिन का एक उपाय और है, काफ़ी सरल उपाय है। अगर आप ये नियमित तरीके से करते हैं बिना किसी रुकावट के तो आपके जीवन में आपको बहुत ही ज़्यादा सामाजिक क्षेत्र में मान सम्मान तथा धन वृद्धि होने लगती है। कैसे? आपको 40 दिन तक लगातार एक केले का दान किसी भी एक धर्म स्थल पर करना है। लगातार उस मंदिर में या जिस भी धर्म को आप मानते हैं वहाँ पर जाकर एक केले का दान करिए आप। ये दान आप ईश्वर के चरणों में कर सकते हैं। केले की जो आ, संख्या होगी, एक केला जब आप अर्पित करेंगे तो आप भगवान के चरणों में केवल एक ही करेंगे। क्षमता अनुसार अगर ज़्यादा ले जाना चाहते हैं तो बाहर बैठे गरीबों को करें, अन्यथा सिर्फ एक केले का दान भी आ, बहुत होगा इस उपाय के लिए। ये कार्य जो है आपको रोज़ करना है। 40 दिन तक लगातार करने से ऐसा कहा गया है कि आपके जीवन में गुरु ग्रह जो है बहुत उच्चता ले लेते हैं। गुरु ग्रह की कृपा से ही विष्णु भगवान तथा माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बनने लगती है। अलक्ष्मी जो है आपके घर घर से चली जाती हैं, जिसके कारण आपके जीवन में धन के योग बनने लगते हैं। जो धन अचानक धन की प्राप्ति होने लगती है तथा कहीं पर रुका हुआ धन जो काफ़ी समय से नहीं मिल रहा है वो भी प्राप्त होने लगता है तथा धन संबंधी जितनी भी समस्याएं हैं वो समाप्त होने लगती हैं।
इसके अलावा अगर आपको लगता है कि आर्थिक स्थिति भी खराब हो गई है, घर में झगड़े भी बहुत हो रहे हैं, मानसिक चिंताएं भी बहुत हो रही है, काम नहीं बन रहा है, तो रात को सोते समय सिर के पास किसी भी बर्तन में जौ रख लीजिए आप। जौ के जो दाने होते हैं सुबह उठकर ये आप किसी गाय को खिला सकते हैं, पक्षियों को ये दाने के रूप में डाल सकते हैं। ये उपाय जो है मानसिक चिंताओं को रोकता है, आपके जीवन से सभी प्रकार की जो चिंताएं हैं, समस्याएं हैं या बाधाएं हैं, उनसे आपको मुक्ति प्राप्त होती है। पानी का उपाय जो कि मैं अपने काफ़ी वीडियो में आपको बता चुकी हूँ कि घर में आए हुए अतिथि को सदैव पानी देना चाहिए। जल दान जो है महादान कहा गया है हमारे सभी शास्त्रों में। घर में अगर उस समय पर मिठाई होती है तो कृपया करके मीठा भी ज़रूर खिलाएं आपके घर पर आए हुए अतिथि को, ऐसा कहा जाता है। अतिथि का आदर अगर हम जल से तथा मीठी किसी वस्तु से करते हैं तो हमारे घर में अपने आप ही माता लक्ष्मी का वास होने लगता है तथा बहुत से ग्रह जो हैं अपने आप ही शांति लेकर शुभता देने लगते हैं। क्योंकि जब हम अतिथियों का आदर करते हैं तो हमारे नव ग्रह, हमारे पितृ भी हमसे प्रसन्न होते हैं, जिनके कारण हमारे जीवन में भौतिक सुख सुविधाएं जो काफ़ी समय से नहीं थी या जो नहीं बन पा रहे थे सुख, वो हमें अपने आप ही प्राप्त होने लगते हैं। तो छोटे-छोटे ज्योतिषी उपाय हैं जिनको कर कर आप जो है अपने जीवन में सफलताएं आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा बहुत से क्योंकि ग्रह हमारे नौ ग्रह होते हैं, जैसे सूर्य, चंद्रमा, गुरु, राहु, बुध, केतु, शुक्र, शनि और मंगल। जब हम इन सभी के उपाय थोड़े-थोड़े करने लगते हैं तो हमारे जीवन में सभी प्रकार के सुखों की प्राप्ति हमें होने लगती है। ज्योतिष में ऐसा नहीं कहा गया है कि आप बहुत मंत्रों का उच्चारण करें या बहुत से ज़्यादा दान करें। आपके घर में भी जो छोटी-छोटी वस्तुएं होती हैं उनका दान कर कर भी आप जो है अपने जीवन में सफलताएं आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। जैसे सूर्य के लिए मैंने कहा तांबे के बर्तन, गेहूं हो गए। चंद्र के लिए आप दूध और चावल का दान कर सकते हैं। मंगल दोष दूर करने के लिए मसूर की दाल का दान कर सकते हैं। कर्ज में मंगल में अगर कर्ज आपका बढ़ जाता है बहुत ज़्यादा तो लाल मसूर की जो दाल होती है ये काफ़ी आपको जो है संतोष दिलवाती है। अब बुध ग्रह अगर अशुभ हो जाता है तो साबुत हरे मूंग का दान करना बहुत शुभ होता है। बृहस्पति ग्रह के शुभ फल पाने के लिए आप चने की दाल जो होती है वो किसी भी मंदिर में जाकर धर्म स्थल पर दान कर सकते हैं। शुक्र की कृपा पाना चाहते हैं तो घी, दही, कपूर का दान जो होता है मंदिरों में करने से विशेष लाभ प्राप्त होता है। वह शनि ग्रह को दोष, जो दोष होते हैं उनको दूर करने के लिए आप जो है काली उड़द का दान कर सकते हैं, गरीबों में कंबल बांट सकते हैं, मोजे बांट सकते हैं, काजल का दान कर सकते हैं। राहु ग्रह की स्थिति को जो है अगर अपने पक्ष में करना चाहते हैं तो सरसों का तेल दान कर सकते हैं शनि मंदिर में जाकर। हाँ, ये राहु ग्रह के जो दोष होते हैं शनि मंदिर में दान करने से विशेष लाभ प्राप्त होते हैं। केतु को अगर आपको शुभ दे करना है तो तिल का तेल वहीं शनि मंदिर में ही चढ़ाना आपके लिए शुभ माना जाएगा। तो ये छोटे-छोटे से उपाय होते हैं जो आपके जीवन में आपको शुभता दिलवाते हैं। वहीं अगर किसी विधवा या किसी बड़ी उम्र की जो महिला होती है उनके चरण स्पर्श करने से आशीर्वाद लेते हैं तो आपको अपने आप ही आपके जीवन में बहुत से जो बाधाएं हैं उनसे मुक्ति मिलने लगती है। क्योंकि पितृ अगर आपके प्रसन्न होंगे तो आपके जीवन में वैसे ही आपको समाज में बहुत मान सम्मान मिलता है, आपकी जो दोस्ती है वो बहुत लोगों से हो जाती है, आपके दुश्मन कम होने लगते हैं तथा मानसिक चिंताएं भी बहुत ज़्यादा कम हो जाती हैं। तो अगर इन छोटी-छोटी चीज़ों का आप ध्यान रख लेंगे तो आपके जीवन में अपने आप ही जो है आपको बहुत से लाभ प्राप्त होने लगेंगे। भाइयों और बहनों, मैं आशा करती हूँ आज का ये वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा। आज अपनी वाणी को यहीं विराम देते हुए हम फिर मिलेंगे किसी नए विषय पर चर्चा करते हुए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद मुझे सुनने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।